हेलो दोस्तों, welcome to निकमैक टेक। आज की वीडियो में हम यूनिट फोर को कवर करने वाले हैं। तो यूनिट फोर हमारी क्या है? क्रिप्टोग्राफी। तो दोस्तों आज हम सबसे पहले इस क्रिप्टोग्राफी का मतलब समझेंगे, है ना, क्या होती है क्रिप्टोग्राफी, क्यों इसको हम यूज़ करते हैं और इसमें जो कीज़ होती हैं वो क्या होती हैं, तो उसको हम अच्छे तरीके से कवर करेंगे। इससे पहले मैंने आपको यूनिट फर्स्ट, यूनिट सेकंड और यूनिट थर्ड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने आपको इस चैनल पर बता दिए हैं। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो मैंने ऊपर आई बटन में कंप्लीट प्लेलिस्ट डाल दी है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। और एक और बात, अगर आप बीटेक सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो मैंने चैनल पर और भी वीडियोस बना रखी हैं और भी प्लेलिस्ट डाल रखी है, आप वो भी देख सकते हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करें हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम क्रिप्टोग्राफी के बारे में समझेंगे। तो दोस्तों देखो, इसको बड़े ध्यान से समझना, क्योंकि अगर आपको क्रिप्टोग्राफी ये समझ आ गई तो आगे की जितनी भी वीडियो होंगी यूनिट फोर के ऊपर, तो वो आपको बहुत अच्छी तरीके से ऑलरेडी समझ आ जाएगी। एक बार पढ़ने के बाद कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो हम आ, समझते हैं क्रिप्टोग्राफी क्या होती है। तो देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करूं, बड़े प्यार से समझिए, थोड़ा टाइम लगेगा बट समझिए आप। मान लो हमारा ये एक यूज़र है, है ना, जिसका नाम है निखिल, ठीक है। ये एक यूज़र है जिसका नाम है निखिल। अब इसने अपनी गर्लफ्रेंड को क्या किया, मैसेज भेजा दोस्तों, है ना, कोई भी मैसेज भेजा अपनी गर्लफ्रेंड को। मान लो इसकी गर्लफ्रेंड है प्रिया, ठीक है। एक हमारा यूज़र है निखिल और इसकी गर्लफ्रेंड है प्रिया। अब इन्होंने कम्युनिकेशन की, है ना, निखिल ने कोई मैसेज भेजा, मान लो निखिल ने सपोज that message भेजा आई लव यू, है ना। तो ये किसके थ्रू भेजेंगे, कोई ना कोई मीडियम तो होना चाहिए ना भेजने के लिए, निखिल को मैसेज भेजने के लिए प्रिया को, तो कोई ना कोई मीडियम की रिक्वायरमेंट होगी। तो सपोज दैट ये मीडियम हो गया, ये क्या हो गया हमारा मीडियम। अब मीडियम क्या हो सकता है भाई, तुम्हारा इंटरनेट हो सकता है। इंटरनेट के थ्रू आजकल आपने देखे होंगे कि इंटरनेट के थ्रू ज़्यादातर हम क्या करते हैं, मैसेज को सेंड करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो निखिल ने आई लव यू भेजा प्रिया को। अब ये मैसेज यहाँ से ट्रांसमिशन हो रहा है, यहाँ से यहाँ जा रहा है ना। अब अब इंटरनेट के थ्रू भेज रहे हैं, तो मैंने आपको बग्स भी बताए थे, है ना, बफर ओवरफ्लो सिस्टम भी बताया था, यानी कि जो हैकर होते हैं वो क्या करेंगे, इस मैसेज को पढ़ने की कोशिश भी कर सकते हैं, जाहिर सी बात है, है ना। तो मान लो निखिल ने आई लव यू भेजा और हैकर ने हैक कर लिया और उसको क्या कर दिया, मॉडिफाई कर दिया दोस्तों, यानी चेंज कर दिया। I love you, I love you की जगह यहाँ क्या भेज दिया, आई हेट यू, तो तो फिर दिक्कत होने वाली है है ना? दोनों की लड़ाइयाँ हो जाएँगी। तो ये जो मॉडिफाई जो हैकर करते हैं, यानी कि जो हैकर जो हमारी इंटीग्रिटी जो मैंने बताया था, इंटीग्रिटी जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, इंटीग्रिटी क्या होती है है ना, चेंज कर देते हैं हमारे मैसेज को। तो ऐसा ना हो कि जो मैसेज हमने भेजा प्लेन टेक्स्ट में, वही जहाँ पर भी मैसेज पहुँचे बिल्कुल हमारा सेफ तरीके से पहुँचे, कोई भी हैकर वगैरह हमारे मैसेज को छेड़छाड़ ना करे। तो इसके लिए हम क्रिप्टोग्राफी का यूज़ करते हैं दोस्तों, ठीक है। अब यूज़ किस तरीके से करते हैं वो देखिए। मान लो निखिल ने कोई मैसेज भेजा, ये क्या है हमारा मैसेज, प्लेन टेक्स्ट में है, सिंपल टेक्स्ट में लिखा हुआ है, हर कोई आसानी से पढ़ सकता है, हैकर को आसानी से समझ आ जाएगा कि ये क्या लिखा हुआ है। तो पहले एक की की मदद से दोस्तों, यहाँ पर एक कोई की लगी होती है, तो एक की की मदद से इस जो प्लेन टेक्स्ट को हम लोग एक साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं दोस्तों। किसमें? साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं। साइफर टेक्स्ट मान लो कुछ इस तरीके के सिंबल्स हो सकते हैं, ठीक है, कोई सिंबल्स हो सकता है, कोई नेम भी हो सकता है, सिंबल के साथ नेम भी हो सकता है, कुछ भी। तो यानी कि हम इस तरीके से क्या कर रहे हैं, पहले इस प्लेन टेक्स्ट के मैसेज को हम साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे with the help of key, key की मदद से, ठीक है। अब इस तरीके का कोई मैसेज होगा तो अगर जो हैकर है, तुम्हारे अटैकर्स हैं बेसिकली, है ना, अटैकर्स जो हैं वो इसको समझ ही नहीं आएगा उनको कि ये मैसेज में क्या लिखा हुआ है। निखिल ने तो ये भेजा I love you, है ना, प्लेन टेक्स्ट में। अब इसको एक की की मदद से साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया। अब ये एट द रेट का साइन या फिर कोई कोड लैंग्वेज में बेसिकली हमने क्या किया, एनकोडेड तो कर दिया ना, यानी कि इनक्रिप्ट कर दिया ना हमने मैसेज को। अब ये किसी को समझ ही नहीं आएगा हैकर को क्या लिखा हो गया है। तो इस तरीके के की वन की मदद से पहले हम साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे और साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करने के बाद ये प्रिया को भेज दिया जाएगा, ठीक है। अब प्रिया क्या करेगी, एक दूसरी की की मदद से इस जो प्लेन टेक्स्ट है, जो साइफर टेक्स्ट है, इसको प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट करेगी, ठीक है, कन्वर्ट होगा। और प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट होने के बाद जो हमारा मैसेज जो सेम था ना आई लव you, वही यहाँ पर पहुँचेगा। यानी कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, जो मैसेज निखिल ने भेजा प्रिया को वो पहुँच जाएगा। तो इस तरीके से क्रिप्टोग्राफी काम करती है। तो आप खुद सोचिए, बताइए ये क्रिप्टोग्राफी सिक्योर है या नहीं? बिल्कुल सही बात है, हमारे लिए तो सिक्योर ही है कि हम मैसेज को एनक्रिप्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर प्लेन टेक्स्ट में दोबारा हुआ, यानी कि जो साइफर टेक्स्ट में एनक्रिप्ट हुआ था, यहाँ क्या हुआ, डिक्रिप्ट हुआ, यानी कि डिकोड किया हमने मैसेज को, तभी तो यहाँ प्रिया के पास सेम मैसेज पहुँचा। तो इस तरीके से दोस्तों क्रिप्टोग्राफी वर्क करती है। तो आइए हम इसको समझते हैं और डिटेल में थोड़ा सा।
देखिए, यहाँ क्वेश्चन सबसे पहले उठता है कि इज़ इट सिक्योर, क्या ये सिक्योर है? नो, ये सिक्योर नहीं होता। क्यों सिक्योर नहीं होता? क्योंकि third party may corrupt change our data may and misuse also. जो भी हमारा डाटा है, है ना, उसका मिसयूज़ भी कर सकती है थर्ड पार्टी, और उसको अटैकर से, है ना, और क्या कर सकती है, उसको चेंज भी कर सकती है, है ना। तो थस वी प्रोवाइड सिक्योरिटी, इसीलिए हम क्या करते हैं, सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं and protect the valuable information, जो हमारी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन है, वी कैन यूज़ क्रिप्टोग्राफी, उसके लिए हम क्रिप्टोग्राफी का यूज़ करते हैं। तो ये सिंपल से कॉन्सेप्ट था कि हम अगर नॉर्मल मैसेज भेजेंगे तो इंटरनेट के थ्रू हमारा मैसेज हैक भी हो सकता है और जो हमारे अटैकर्स हैं वो उसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है, हमारे वैल्यूएबल डाटा का मिसयूज़ भी कर सकते हैं दोस्तों। सपोज that ये फ़ोटो वगैरह कुछ भेजता तो उसका मिसयूज़ कर देता ना, तो वही चीज़ है दोस्तों यहाँ पर। तो इसीलिए दोस्तों हम क्रिप्टोग्राफी का यूज़ करते हैं और मैंने आपको बता दिया क्रिप्टोग्राफी किस तरीके से यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसमें कुछ और भी पॉइंट हम बात करते हैं। तो अगर हम डेफिनेशन की बात करें दोस्तों, क्रिप्टोग्राफी की डेफिनेशन फिर क्या बनती है, क्योंकि हमें एग्जाम में डेफिनेशन भी तो लिखनी है ना। तो देखो किस तरीके से आप लिखोगे वो भी देख लीजिए। तो क्रिप्टोग्राफी क्या होती है, the art of protecting information, एक ऐसी आर्ट होती है जो हमारे इंफॉर्मेशन को क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है by transform transforming it into unreadable format, ठीक है, जो हमारे अनरीडेबल फॉर्मेट में यानी कि साइफर टेक्स्ट में ट्रांसफ़र करती है, तो उसी को हम क्रिप्टोग्राफी बोलते हैं। तो बहुत सिंपल तरीके से आप ये डेफिनेशन लिख सकते हैं क्रिप्टोग्राफी की। अगर मैं और बेहतरीन तरीके से लिखना चाहूँ इसको तो ऐसे भी लिख सकते हो आप कि मेथड ऑफ प्रोटेक्टिंग इंफॉर्मेशन एक ऐसा मेथड होता है जो हमारे हमारे इंफॉर्मेशन को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, and communication through the use of codes, है ना, हमारी जो कम्युनिकेशन है उसको सिक्योर करता है किस तरीके से, कोड की मदद से। So that only those who for whom the information intended, तो इसीलिए जिसके लिए जो इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है, जिसके लिए भेजी जा रही है, can read and process it, वही उसको रीड कर सकता है और प्रोसेस कर सकता है, ठीक है। तो ये क्रिप्टोग्राफी बहुत सिंपल डेफिनेशन है। अगर देखो और अगर हम बात करें तो ये भी लिख सकते हो आप कि more generally cryptography is about constructing and analysing protocol that prevent third parties और the public key from the reading private message, है ना। वो प्रिवेंट करती है जो हमारा प्राइवेट जो मैसेज हमारा वो ना पढ़ पाए, जो हमारे थर्ड पार्टीज़ हैं, जो भी हैकर्स वगैरह हैं, वो हमारे मैसेज को ना पढ़ पाएँ, हमारे मैसेज को मॉडिफाई ना कर पाए, उन सबसे हमको बचाती है। तो दोस्तों ये कुछ कहानी थी हमारी क्रिप्टोग्राफी के ऊपर, और आपको ये वीडियो ज़रूर समझ आई होगी कि क्रिप्टोग्राफी क्या होती है। तो अभी तक अगर आपको वीडियो मज़ा आ रहा हो ना, समझ आ रही हो, तो इस वीडियो को लाइक कर दो फटाफट से, और दोस्तों को भी साथ शेयर भी कर दो। चलिए, हमें क्रिप्टोग्राफी जब समझ आ गई है तो अब हम क्या करते हैं, इसके टाइप के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए अब हम डिस्कस करते हैं इसके टाइप के बारे में।
देखो, यहाँ पर है हमारे पास टाइप्स ऑफ क्रिप्टोग्राफी। अब देखो, टाइप समझने से पहले आप इस डायग्राम को समझिए जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। क्या बता चुका हूँ? देखो, दो टाइप की क्रिप्टोग्राफी होती है, एक सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी और एक असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी, ठीक है। तो सबसे पहले हम सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी को समझते हैं। तो मान लो वही कहानी रिपीट हो रही है यहाँ पर कि मान लो हमारे पास प्लेन टेक्स्ट था जिसको हमने एनक्रिप्ट किया दोस्तों, ठीक है। और एनक्रिप्ट किसकी मदद से किया? एक की की मदद से हमने एनक्रिप्ट किया। एनक्रिप्ट किस तरीके से किया? हमने साइफर टेक्स्ट में क्या कर दिया? कन्वर्ट कर दिया। अब साइफर टेक्स्ट कौन कौन से हो सकते हैं? ये साइफर टेक्स्ट हो सकते हैं, देखो जूम कर देता हूँ आपके लिए। ये साइफर टेक्स्ट हो सकते हैं हमारे, ठीक है। मान लो ये हमारे पास साइफर टेक्स्ट है। अब इसको हम क्या करेंगे, की की मदद से क्या करेंगे, डिक्रिप्शन करेंगे, यानी कि डिक्रिप्ट करेंगे मैसेज को, अपनों अपने मैसेज को, फिर ये प्लेन टेक्स्ट में पहुँच जाएगा, ठीक है। तो यही तो कहानी हम रिपीट कर रहे थे। तो मैंने क्या बताया, ये मैसेज जो हमारा प्लेन टेक्स्ट में मैसेज था, जो निखिल ने मैसेज किया था प्रिया को, ठीक है, जो भी मैसेज किया था प्लेन टेक्स्ट के अंदर, हमने उसको एनक्रिप्ट किया, साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट किया, ताकि जो हैकर वगैरह हैं वो उसको एक्सेस ना कर पाएँ, उसको पढ़ ना पाएँ और उसको मॉडिफाई ना कर पाएँ, ठीक है। तो फिर यहाँ पर डिक्रिप्ट होता है दूसरी की की मदद से और फिर हमारा प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाता है और दूसरा जो पार्टी होती है वो आराम से पढ़ सकती है इसको। तो यहाँ पर मैंने आपको की वन और की टू बताई थी, यानी कि की यूज़ हो रही थी यहाँ पे एनक्रिप्ट के टाइम और डिक्रिप्ट के टाइम, यानी कि एनकोड के टाइम या फिर डिकोड के टाइम एक की यूज़ कर रहे थे। तो अगर ये दोनों की सेम है दोस्तों तो ये हमारी सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी कहलाती है, ठीक है। अब इसको समझिए आप, जो लिखा गया है, अब इसको पढ़ सकते हो आप। देखो क्या लिखा है वो देखिए आप कि सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी क्या होती है। मान लो it is a simplest kind of, देखो it is a simplest kind of encryption technique. ये ऐसी एनक्रिप्शन टेक्निक होती है that involve only one key, only one key, एक ही की यूज़ करते हैं हम टू एनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट। हमारे जो को मतलब प्लेन टेक्स्ट है उसको एनक्रिप्ट करने के लिए हमारे मैसेज को और डिक्रिप्ट करने के लिए मैसेज को हम केवल एक ही की यूज़ करते हैं, तो वो क्या कहलाती है हमारी सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी। और क्या है एनक्रिप्ट डिक्रिप्ट क्या करते हैं हम, साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं और फिर उसको डिसाइफर करते हैं, यानी कि डिकोड करते हैं इन्फॉर्मेशन को अपनी, ठीक है। तो ये हमारी सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी की बात हो गई दोस्तों। अगर देखो पेपर में डायरेक्ट ऐसे नहीं पूछते हैं कि सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी क्या होती है, असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी क्या होती है। वहाँ पूछ लेते हैं कि प्राइवेट की क्या होती है क्रिप्टोग्राफी और पब्लिक की क्या क्रिप्टोग्राफी क्या होती है, तो इस तरीके से भी पूछ ली जाती है। तो यहाँ पर सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम सीक्रेट की क्रिप्टोग्राफी भी बोलते हैं और इसको हम लोग प्राइवेट की क्रिप्टोग्राफी भी बोलते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है इसमें।
और अगर मैं इसमें बात करूँ दोस्तों the most popular symmetric key cryptography जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है है ना? क्रिप्टोग्राफी सिस्टम वो क्या है? डी ई एस यानी कि डाटा इनक्रिप्शन सिस्टम दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है बार बार तो डी ई एस की हम आगे डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोस में। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी तो असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में वही कहानी है, यहाँ पर वो प्लेन टेक्स्ट था, हमने उसको क्या किया एनक्रिप्ट किया, किसकी मदद से? की की मदद से, ठीक है। एनक्रिप्ट किस तरीके से हुआ कि साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया, जो भी हमारे देखो ये फंक्शन मैंने लिख रखे हैं कुछ इस तरीके से साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया। फिर यहाँ क्या हुआ, डिक्रिप्ट हुआ, मतलब यानी कि डिकोड किया हमने दूसरी की की मदद से, फिर वो प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया। इस तरीके से हमारी यहाँ निखिल को इन्फॉर्मेशन प्रिया को पास पहुँच जाएगी, यानी कि इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफ़र हो रहा है इस तरीके से, कोई हैक भी नहीं कर पाएगा। तो यहाँ जो यूज़ करते हैं हम की वन और की टू यूज़ करते हैं, ये दोनों की अलग अलग होती हैं दोस्तों। कौन कौन सी की होती हैं? एक हमारी पब्लिक की होती है, दूसरी हमारी प्राइवेट की होती है। जो पब्लिक की होती है दोस्तों वो नोन टू एवरीवन, किसी हर किसी हर कोई जानता है उसको, है ना। तो और प्राइवेट की क्या होती है? Known only that the particular person, only particular जो पर्सन है अपना उसको ही पता होती है प्राइवेट की। तो हम असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में क्या लिख सकते हैं कि it is also known as public key cryptography, इसको हम पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी भी बोलते हैं। और इट यूजेस टू की, इसमें हम टू की का यानी कि दो की का इस्तेमाल करते हैं, है ना, pair of key for encryption और डिक्रिप्शन, एनक्रिप्ट करने के लिए मैसेज को अपने और डिक्रिप्ट करने को मैसेज अपने। तो अगर मैं इसमें एक इंपॉर्टेंट नोट की बात करूँ दोस्तों, तो आपको क्या याद रखना है कि a message that is encrypted using a public key, कि एक अगर मैसेज को हम पब्लिक की के द्वारा एनक्रिप्ट करते हैं तो can only be decrypt using private key. अगर हमने पब्लिक की से मैसेज को क्या किया है, एनक्रिप्ट किया है दोस्तों, तो यहाँ पर जो डिक्रिप्ट होगा ना वो हमारा प्राइवेट की की मदद से ही होगा। ये बात आपको याद रखनी है। तो अगर हम इसको उल्टा भी बोल सकते हैं, while also a message encrypted using private key, अगर मैसेज को हमने प्राइवेट की के द्वारा एनक्रिप्ट किया गया है तो यहाँ पर पब्लिक की के द्वारा हम डिक्रिप्ट करेंगे। तो इतना आपको याद रखना है। अगर कोई मैसेज हमारा प्राइवेट की से एनक्रिप्ट किया जा रहा है, है ना, तो उसको हम डिक्रिप्ट किसकी मदद से करेंगे, पब्लिक की की मदद से। तो अगर हमारा यहाँ पर पब्लिक की की मदद से एनक्रिप्ट किया जा रहा है तो डिक्रिप्ट किसकी मदद से करेंगे, प्राइवेट की की मदद से। तो ये इस तरीके से कहानी चलती रहती है। तो अगर मैं पॉपुलर असिमेट्रिक की की बात करूँ तो यहाँ पर R S A, D S A, है ना, ये ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपके एग्जाम में ये भी पूछी जाती हैं। तो पूरी फोर्थ यूनिट में इसी के ऊपर कहानी घूम रही है कि आर एस ए क्या होता है, डी एस ए क्या होता है, है ना, डी ई एस सिस्टम क्या होते हैं, तो किस तरीके से ये वर्क करते हैं। तो क्रिप्टोग्राफी में यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो हम लोग एक काम और करते हैं, इन दोनों को और अच्छी तरीके से समझने के लिए हम इसके डिफरेंस को भी समझ लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में डिफरेंस भी पूछ लिया जाता है कि पब्लिक पब्लिक की और प्राइवेट की में डिफरेंस क्या होता है, या असिमेट्रिक की और सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी में डिफरेंस क्या होता है। तो आइए अब हम इसको, इसके डिफरेंस की तरफ बढ़ते हैं और डिफरेंस की बात करते हैं दोस्तों। तो देखिए, अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ तो देखिए, हाँ जी, देखिए कितनी मेहनत से आप लोगों के कमेंट आते हैं और इसीलिए इतनी मेहनत से मैं आपके लिए वीडियोस जल्द से जल्द बना रहा हूँ और अच्छे तरीके से बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत अच्छे तरीके से समझाने की भी कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए आपके लिए नोट भी करके लाता हूँ मैं सिंपल लैंग्वेज में। तो आइए समझते हैं हम लोग सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी और असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी को। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में, आपको समझ आ गया होगा नॉर्मल कि also called private key cryptography, इसको हम प्राइवेट की क्रिप्टोग्राफी भी बोलते हैं और सीक्रेट की क्रिप्टोग्राफी भी बोलते हैं। ये ऑलरेडी आपको पता है और इसमें कोई नई बात नहीं है, ठीक है। अगर मैं असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी की बात करूँ तो also called public key cryptography, इसको हम पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी भी बोलते हैं। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ये आप, आपने अभी थोड़ी देर पहले समझ ही लिया क्यों ऐसा बोलते हैं हम इसको। और सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर ओनली हम एक की का यूज़ करते हैं मैसेज को एनक्रिप्ट करने के लिए और डिक्रिप्ट करने के लिए, ये भी आपके लिए सिंपल है। और असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी की अगर हम बात करें, इसमें हम लोग दो की का यूज़ करते हैं एनक्रिप्ट करने के लिए और डिक्रिप्ट करने के लिए, और जो टू की हम यूज़ करते हैं वो पब्लिक की और प्राइवेट की होती हैं। लेकिन यहाँ पर जो वन की हम यूज़ करते हैं दोस्तों, वो पब्लिक की भी हो सकती है या प्राइवेट की भी हो सकती है, पर याद क्या रखना है आपको, दोनों सेम होनी चाहिए, है ना, एनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट करने के लिए। तो ये बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट अगर हम बात करूँ सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में, तो यहाँ पर क्या है, परफॉर्मेंस बेसिस पे बात करूँ तो जो सिमेट्रिक की होती है उसके जो एल्गोरिथम होते हैं वो फास्टर एग्जीक्यूट होते हैं, है ना। एग्जीक्यूशन कैसा होता है उनका, फास्टर होता है। यहाँ मैं एग्जीक्यूशन की बात करूँ तो कैसा होता है, स्लोअर होता है, बहुत धीरे धीरे एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। तो अगर फास्टर एग्जीक्यूशन है सिमेट्रिक की में तो दोस्तों उसका क्या होता है, लेस कॉम्प्लेक्स, यानी कि जो डिज़ाइन वगैरह होता है जो हम यूज़ करते हैं वो बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं होता, कम कॉम्प्लेक्स होता है। लेस, लेस कंप्यूटेशनल, कम उसमें कंप्यूटेशनल की ज़रूरत पड़ती है, कंप्यूटर के जो फंक्शंस होते हैं वो, है ना। Power required, less computational power required, बहुत कम पावर रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि कॉम्प्लेक्स कम है, एक जैसी की हम यूज़ कर रहे हैं तो आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर कॉम्प्लेक्स ज़्यादा होता है क्योंकि दो अलग अलग की यूज़ करते हैं तो जो कंप्यूटेशनल पावर होगी वो ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगी, जाहिर सी बात है, सिंपल सी बात है।
नेक्स्ट अगर हम सिमेट्रिक की में बात करें दोस्तों तो इसमें एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वो क्या है कि use for transferring of bulk data. अब खुद सोचिए, सिमेट्रिक की का जो एल्गोरिथम होते हैं वो फास्टर यूज़ करते हैं, है ना, क्योंकि कॉम्प्लेक्स इतने ज़्यादा नहीं होते, कंप्यूटेशनल वर्क इतना ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती इस पावर की, ठीक है। तो इसीलिए जो उसका डाटा है वो ज़्यादा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बल्क डाटा को एग्जीक्यूट कर सकते हैं फास्टर रेट से। जबकि अगर मैं इधर बात करूँ असिमेट्रिक में, यहाँ पर use for secretly exchanging the secret key, है ना, इसका यूज़ करते हैं। यहाँ अगर मैं बात करूँ एक चीज़ और कि sharing the key in between the sender और रिसीवर, जो सेंड कर रहा है जो रिसीव कर रहा है, वहाँ पर जो की से शेयरिंग होती है इज़ not safe. यहाँ पर सेफ नहीं होती क्योंकि एक ही तरीके के यूज़ करते हैं। अगर हम पब्लिक की यूज़ करेंगे तो दोस्तों पब्लिक की मतलब सब हर कोई हैक कर सकते हैं, हमारे डेटा को इंटीग्रिटी हमारे डेटा की मेंटेन नहीं रहेगी, हमारा डेटा को कोई मॉडिफाई भी कर सकता है, चेंज भी कर सकता है। तो इसीलिए ये सिमेट्रिक की में क्या है, सेफ नहीं होता इतना। लेकिन जब बात आती है दोस्तों असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी की, तो यहाँ पर जो हमारा डाटा है, जो हमारी शेयरिंग हो रही है सेंडर और रिसीवर के बीच में कम्युनिकेशन की, दोस्तों वो सेफ होती है। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पर प्राइवेट की कॉन्सेप्ट भी लगता है, इतना याद रखना आपको। अगर मैं सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी की बात करूँ दोस्तों, तो इसमें जो ज़्यादातर यूज़ होती हैं वो D E S, A E S, R C Y, है ना, two D E S, three D E S, ये एल्गोरिथम यूज़ होते हैं। जबकि मैं असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी एल्गोरिथम की बात करूं, यहाँ पर R S A, D S A, है ना, इस तरीके के एल्गोरिथम यूज़ होते हैं। तो दोस्तों यही कुछ कहानी थी क्रिप्टोग्राफी के ऊपर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर करें, हैं। और अगर चैनल को सब्सक्राइब आपने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा तो मैं और अच्छी वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.